नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
एक्सपोर्ट बास्केट बन सकता है झारखंड। झारखंड के उद्योग विभाग के निदेशक जितेंद्र कुमार सिंह ने राजधानी रांची के होटल बीएनआर चाणक्य में वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय द्वारा आयोजित वाणिज्य उत्सव को संबोधित करते हुए कहा कि जनजीवन में प्राकृतिक उत्पादों का अपना अलग महत्व है। इस मामले में झारखंड एक धनी राज्य है तथा पूरे देश की 40 प्रतिशत खनिज संपदा राज्य में उपलब्ध है। रॉ मटेरियल और कुशल श्रम बल की बदौलत झारखंड एक्सपोर्ट बास्केट बन सकता है। रांची में हर बुधवार को सरकार आपके द्वार कार्यक्रम। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ पात्र व्यक्तियों को सुगमता से दिलाने के लिए रांची जिले के विभिन्न प्रखंडों एवं पंचायत मुख्यालयों में हर बुधवार सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। बता दें, अक्टूबर 2021 तक चलने वाले इस कार्यक्रम की शुरुआत 22 सितंबर 2021 से हो रही है। इसके लिए जिला स्तरीय वरीय पदाधिकारियों को प्रखंड आवंटित किया गया है। संताल परगना में लक्ष्य से अधिक धान की खेती। मानसून की मेहरबानी और अच्छी बारिश से संताल परगना के खेतों में हरियाली दिखने लगी है। बता दें, अच्छी बारिश और समय पर मिले खाद व बीज का किसानों ने लाभ उठाया है। लक्ष्य से अधिक धान की खेती होने से इस बार किसान बेहतर पैदावार की उम्मीद लगाए हैं। बता दें, राज्य सरकार द्वारा समय पर बीज खाद उपलब्ध कराने और मानसून की अच्छी बारिश का संथाल परगना के किसानों ने भरपूर लाभ उठाया। यही कारण है कि संथाल परगना में धान की फसल 100.5 प्रतिशत हो गया है, यानी लक्ष्य से सोलह सौ उनासी हेक्टेयर अधिक खेती हुई है। टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस परीक्षा में असंतुष्ट परीक्षार्थियों का हंगामा। टाटा स्टील ट्रेड अप्रेंटिस परीक्षा में धांधली का आरोप लगाकर असंतुष्ट परीक्षार्थियों ने मंगलवार को एसएनटीआई में इंटरव्यू देने आए अभ्यर्थियों को रोक दिया। पहले तो वे लोग अपनी मांग में अड़े थे कि परीक्षा का अंक समेत परिणाम जारी किया जाए। असंतुष्ट परीक्षार्थियों का दावा है कि उनकी परीक्षा न केवल बेहतर गई बल्कि उनके मार्क्स 80 से 90 अंक तक आनी चाहिए, लेकिन अंक आधारित परिणाम घोषित नहीं होने से पारदर्शिता पर सवाल है। झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन के अध्यक्ष पर मारपीट का आरोप। गोड्डा जिला बल के 2017 बैच के एक सिपाही सनोज कुमार ठाकुर ने मंगलवार को एक वीडियो वायरल कर झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष राजेश कुमार पांडे के खिलाफ मारपीट, गाली गलौज व जाति सूचक शब्दों का प्रयोग करने का आरोप लगाया है। बता दें, सिपाही ने बताया कि वह सोमवार को अपराध अनुसंधान विभाग में प्रशिक्षण के सिलसिले में गोड्डा से रांची आया था। रात में वह एसोसिएशन के लाइन ट्रैंक रोड स्थित गेस्ट हाउस में ठहरा था।
उसका आरोप है कि वहाँ पर रात में एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने उनके साथ मारपीट की, चश्मा तोड़ दिया, गालियाँ भी दी। जेपीएससी पीटी परीक्षा का उत्तर जारी, 28 तक आपत्ति दर्ज करें। झारखंड लोक सेवा आयोग ने 19 सितंबर को हुई सातवीं संयुक्त सिविल सेवा प्रारंभिक प्रतियोगिता परीक्षा का मॉडल उत्तर मंगलवार को जारी कर दिया। दोनों पत्रों के मॉडल उत्तर आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हैं। इस परीक्षा में शामिल अभ्यर्थी मॉडल उत्तर के विरुद्ध अपनी आपत्ति या सुझाव 28 सितंबर तक आयोग को ईमेल के माध्यम से भेज सकते हैं। इसके लिए अभ्यर्थी संबंधित प्रश्न के उत्तर के साक्ष्य के साथ अपना अनुक्रमांक, रजिस्ट्रेशन नंबर के साथ सिंगल पीडीएफ बनाकर झारखंड लोक सेवा आयोग की ईमेल आईडी पर भेज सकते हैं। ओबीसी आरक्षण को लेकर कांग्रेस का राज्यव्यापी धरना। झारखंड में ओबीसी वर्ग को सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिए जाने की मांग को लेकर झारखंड प्रदेश कांग्रेस ने राज्यव्यापी धरना प्रदर्शन किया। राजधानी रांची में राजभवन के समक्ष आयोजित धरना प्रदर्शन कार्यक्रम में पार्टी नेताओं ने हर हाल में ओबीसी वर्ग को सत्ताईस फीसदी आरक्षण दिलाने की प्रतिबद्धता जाहिर की। बता दें, ओबीसी विभाग के अध्यक्ष अभिलाष साहू ने भाजपा पर जमकर प्रहार किया। कहा कि भाजपा को ओबीसी आरक्षण पर बोलने का नैतिक अधिकार नहीं है। झारखंड में सबसे अधिक समय तक सत्ता में रहने वाली भाजपा को ओबीसी वर्ग की याद सिर्फ चुनावी मौसम में आती है। झारखंड में 160 से अधिक बालू घाटों की होगी नीलामी। झारखंड में 160 से अधिक बालू घाटों की नीलामी की तैयारी तेजी से की जा रही है। यह संख्या इससे कुछ कम अधिक भी हो सकती है। इन बालू घाटों की नीलामी के साथ ही इनके लिए लगभग चार दर्जन एमडीओ भी बहाल करने की तैयारी अंतिम चरण में है। बता दें, सरकार की कोशिश है कि ये कार्य 15 अक्टूबर के पहले पूर्ण कर लिए जाएँ। बालू घाटों की नीलामी होने से बालू की कीमतें नियंत्रित होगी और अवैध खनन पर भी रोक लगाई जा सकेगी। माना जा रहा है कि 50 के करीब बालू घाट जेएसएमडीसी के हिस्से में होंगे और बाकी पर पंचायत का अधिकार होगा। झारखंड एटीएस ने गैंगस्टर सुजीत सिन्हा के ठिकाने पर मारा छापा। झारखंड पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ता की टीम ने मंगलवार को संगठित अपराध के खिलाफ राज्य के सात जिलों के सोलह ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की। जिन जिलों में छापेमारी की गई उनमें रांची, रामगढ़, हजारीबाग, बोकारो, धनबाद, चतरा व पलामू जिला शामिल हैं। बता दें, इन जिलों में वैसे सोलह ठिकाने पर छापेमारी की गई, जो किसी गैंगस्टर का घर था तो कोई आवास किसी गैंगस्टर के सहयोगी का ठिकाना था। झारखंड में चौदह नए मरीज मिले हैं, जो रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम से चार, बोकारो से एक, पश्चिमी सिंहभूम से चार, लातेहार से एक मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या पैंसठ है। भारत में सत्ताईस हज़ार तीन सौ तेईस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख पंचानवे हज़ार एक सौ सात है।
रांची के सभी सीएचसी के कार्यों की होगी जांच, उपायुक्त। रांची जिले के सभी सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र के काम की अगले माह से जांच होगी। रांची के उपायुक्त छवि रंजन अक्टूबर माह में क्रमवार सभी सीएचसी की जांच कर संबंधित योजनाओं के क्रियान्वयन का जायजा लेंगे। जिला स्वास्थ्य समिति की मंगलवार को उपायुक्त की अध्यक्षता में समाहरणालय सभागार में हुई बैठक में विभिन्न योजनाओं की जिला में क्रियान्वयन की समीक्षा हुई। उपायुक्त ने इस संबंध में पदाधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए। माओवादी मना रहे स्थापना दिवस, अलर्ट जारी। झारखंड में भाकपा माओवादी 27 सितंबर तक स्थापना दिवस सप्ताह मना रहे हैं। इस दौरान माओवादियों के द्वारा पुलिस बलों पर हमले किए जाने की साजिश रची गई है। राज्य पुलिस की विशेष शाखा के स्पेशल इंटेलिजेंस ब्यूरो के एसपी ने पूरे मामले में राज्य के सभी जिला के एसपी को विशेष सतर्कता बरतने का निर्देश दिया है। बता दें, राज्य पुलिस के एसआईबी एसपी ने सभी जिलों को बताया है कि स्थापना सप्ताह मनाने को लेकर राज्य भर में बैनर व पोस्टरबाजी कर रहे हैं। स्थानीय नियोजन नीति को लेकर 25 को बैठक। आदिवासी मूलवासी सामाजिक संगठनों की संयुक्त बैठक मंगलवार को रांची में हुई। इसकी अध्यक्षता डॉक्टर कर्मा उरांव ने की। इस दौरान चार सूत्री प्रस्ताव पारित किया गया। इसमें 25 सितंबर को बिहार क्लब में स्थानीय नियोजन नीति को लेकर सामाजिक संगठनों की बैठक करने, राज्य स्तरीय युवा संगठनों का प्रतिनिधि सम्मेलन करने, एक अक्टूबर को मोराबादी मैदान स्थित गांधी जी की प्रतिमा समक्ष सत्याग्रहण सह धरना आयोजन करना शामिल है। जामताड़ा से ग्यारह साइबर अपराधी गिरफ्तार। साइबर अपराध के लिए देश के साथ दुनिया में भी कुख्यात जामताड़ा में साइबर पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल की है। साइबर पुलिस ने बड़ी कार्रवाई को अंजाम देते हुए ग्यारह संदिग्ध साइबर अपराधियों को गिरफ्तार किया है। बता दें, इनके पास से सत्ताईस मोबाइल, सैंतीस सिम कार्ड, आठ एटीएम कार्ड, दो चेकबुक, आठ पासबुक, एक लैपटॉप, एक मोटरसाइकिल और एक आधार कार्ड बरामद किया गया है। सभी अपराधी कर्माटांड एवं नारायणपुर थाना क्षेत्र के हैं। टीबी उन्मूलन को 25 अक्टूबर तक घर घर अभियान। टीबी उन्मूलन की दिशा में साहिया और स्वास्थ्यकर्मी घर घर जाकर टीबी के मरीजों को चिन्हित करने का काम करेंगे। इसके अंतर्गत तीन लाख तैंतालीस हज़ार एक सौ छियानवे घरों पर जाकर टीबी मरीजों की पहचान की जाएगी। इस दौरान मरीजों की जांच की जाएगी। मामला पॉजिटिव होने पर मरीजों को दवा चलाई जाएगी, जिनका इलाज निःशुल्क होगा। इसकी जानकारी देते हुए civil surgeon doctor Vinod Kumar ने बताया कि इसे लेकर मंगलवार से 25 अक्टूबर तक विशेष अभियान चलाया जाएगा। धन्यवाद।